नमस्कार मैं प्रवेंड गोतम दोस्तों वीडियो में आपको दिखाएंगे मिथुन चक्रवर्ती का वो बयान जो दिखाता है कि बीजेपी के नेता से लेकर अबिनेता सब आकिरकार देश में भड़काओ बयानबाजी क्यों कर रहे हैं पानी चड़तने की बजाए आग लगाने पर क्यों उतारू है हिंदू मुस्रिम राज़ीती में मिथुन चक्रवर्ती ग्री मंत्र अमिश्या के सामने कानून अपने हाथ में लेने की बात करते हैं पब्लिक को भड़काते हैं मिथुन चक्रवर्ती ने बंगाल में अमिश्या के इवेंट में किस तरह का बयान दिया आगे आपको दिखाएंगे आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले गिरीराज सिंग का भी एक भड़काव बयान आया था जिसको लेकर लोगों ने सवाल उठाया था कि मोदी सरकार के मंतरी होकर सविधान की शपत भूलकर गिरीराज सिंग की सतरह हिद्वों को उकसाने का काम करें हैं भीड बनने के लिए उकसा रहे हैं मुसल्मानों को मारने के लिए और अब मिथुन चक्रवर्ती ने भी ऐसा ही बयान दिया है इन सात्मक बयान दिया है मिथुन चक्रवर्ती ने और मिथुन चक्रवर्ती क्री मंतरी अमिश्या के सामने कहते हैं कि बंगाल में 2026 का चुनाव जितने के लिए कुछ भी करेंगे क्या कहते हैं मिथुन चक्रवर्ती जरा सुनिए तो मितुन चक्रवर्ती कहते कि बंगाल में चुनाव जितने के लिए कुछ भी करेंगी कारकरताओं का उत्सा बनाने के लिए ऐसा बयान ठीक है लेकिन कुछ भी करेंगी कि मायने आगे जो समझाते हैं वो सवाल उठाता है कि देश के ग्रे मंत्री के सामने आकिरकार कोई नेता अबिनेता इस तरह कानून हाथ में लेने की बात कैसे कर सकता है क्या कहते हैं मितुद चक्रवर्ती जरा सुनिए तेखिए हमारे यहां एक लेडर होता है कि हम 70% मुस्मीम है 30% हिंदू हम इनको काटके भागी रेदी में बहा देंगे हमने सोचा चीप मिनिस्टर कुछ तो बोलेगा कैसी बात करो किसी लिए कुछ नहीं कहा लेकिन हम चीप मिनिस्टर नहीं है लेकिन हम तो बोलेंगे, तुम काटके भागी रेती में भेज भेक देऊगे, लेकिन एक दिन आएगा जब हम तुमको काटके भागी रेती में नहीं, तुमको भागी रेती हमारी माँ है, पुन्न माँ है, तुमको तुमको तुम्हारी जमीन के अंदर तुमको भेकेंगे अगर कोई हिसात्मक बयान दिया है तो बीजिपी नेताओं को विपक्ष होने के नाते, मुख्यमंत्री के घर के सामने धरना देना चाहिए, प्रेस कोंफरेंस करनी चाहिए, मीडिया का इस्तमाल करना चाहिए, बयान सुना कर कि देखिए किस तरह हिंदों को धमकी दिजा रह हैं, हिसात्मक बयान दे रहे हैं कि तुम्हारी जमीन में ही तुमको गार देंगे, दोसों मितुन चक्रवर्ती जैसे लोग तो वापस 4-5 दिन, 10 दिन, 20 दिन परचार करके वापस मुबई चले जाएंगे, और परचार भी कड़ी सुरक्षा में करते हैं, ऐसे लोगों का बढ़का रहे हैं बंगाल में विजेपी को चुनाव जुताने के लिए, क्या कहते आगे में तुम्हारी जरा सुनिये कमाल ये है कि मिथुन चक्रवर्ती को टोकने की बजाएं अमिश्या और बाकी ने था, मिथुन चक्रवर्ती के ऐसे भढ़काओ बयानों पर तालिया बजाते रहें, तो क्या चुनाव में ऐसी रननीती से बंगाल जीतने की तयारी हैं? मिथुन चक्रवर्ती कहते हैं कि जो मरने मारने पर उतारू हूं, ऐसे कारकरताओं के दम पर ही बीजेपी चुनाव जीतेगी 2026 का, हम कुछ भी करेंगे, बूत पर अगर वो हमारे कारकरताओं को भगाते हैं तो हम उनके कारकरताओं को भगाएंगे. आगे मिथुन चक्रवर्ती ये भी कहते हैं कि बंगाल में हिंदुओं का वोट नहीं डालने दिया जाता आगे हम चुनाव जितने के लिए ऐसे हालात भी पैदा कर सकते हैं कि मुसल्मानों को वोट ना देनी दिया जाए क्या कहते मिठुन चक्रवर्ति जरा सुनिए دوستो मिठुं चक्रवर्तिक इस बात में क्या लोजिक है अगर मम्ता बनर जी सीम है तो अकेले मुसल्मानों की वोट के दम पर क्या सीम बन गई मम्ता बनर जी क्या हिंदुों ने वोट नहीं दिया मम्ता बनर जी को आज भी बंगाल में हिंदू वोट कहीं जादा है मुस्लिम वोट की बजाय जाहिर तोर पर हिंदू मुसलिम सबने वोट दिया है अकेले मुसल्मान के दम पर ममता चुनाब नहीं जीती है लेकिन धुरुविकंड करके बंगाल में आग लगाकर मिथुन चक्रवर्ती जैसे नेता क्या बीजेपी की सरकार बनाना चाहते हैं काइदे से मम्ता बंदर जी से काम पर सवाल करना चाहिए बाकी भी बहुत सारे मुद्दे होते हैं लेकिन यहाँ पर पब्लिक को उकसाय जा रहा है और इसमें बिगड़ेगा किसका जो ऐसी बातों में आकर कानून अपने हाथ मिलेंगे ऐसे बच्चों का युवाओं का बिगड़ता है नेता लोग कड़ी सुरक्षा के बीच रहते हैं एकाद बार गाड़ी पर भले पत्तर चल जाये लेकिन उन पर कोई आश नहीं आ सकती मितुन चक्रवर्ती जैसे नेता बंगाल में जब पब्लिक के बीच जाते हैं कड़ी सुरक्षा होती है कुछ नहीं बिगड़ सकता लेकिन यहाँ पर मितुन चक्रवर्ती बीजेपी के युवाओं को कारकरताओं को उकसा रहे हैं कानून हाथ में लेने के लिए तयार हैं अगर आप मरने मारने को तयार हैं तो आप अच्छे कारे करता हैं क्या मितुन चक्रवर्ती का ये कहने का मतलब है हाँ बंगाल में टीमसी के कारकरताओं पर भी सवाल खड़े होते हैं कि ममता बंडर जी जो वामपंती नेताओं पर हिंसा फैलाने का आरोप लगाया करती थी उनकी सरकार आने के बाद बंगाल में चुनावी हिंसा होती है ये कड़ी सच्चाई है लेकिन उस पर लोगतांत्रिक तरीके से आवाज उठाईए आपकी ताकतवर है इतनी पार्टी के अंदर में सरकार है सब कुछ आपके पास है तो मीडिया के जरीए आवाज उठाईए प्रोटेस्ट करिए सीम के ऑफिस के सामने घर के सामने धरना दीजे जब कोई बात होती है लेकिन कालकरताओं को हिसा के लिए उकसाना सरासर युवाओं के साथ खिलवार करना है होता क्या है कालकरताओं पर केस होता है मुकद में वो जहलते हैं और ऐसे नेता अभी नेता बोल कर निकल जाते हैं ऐसे लोगों का क्या बिगड़ना है लेकिन ग्री मंत्रिय मिश्या के सामने मिथुन चक्रवर्ती का कानून तोड़ने की बात करना दिखाता है कि जब संया वहे कोतवाल तो डर काहे का आप देश के ग्रेमंत्री के सामने मितुन चक्रवर्ती की ऐसी भड़काव भाशा को लेकर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में पिरायस जरूर दें अगर आप हमारी पत्रकारता को पसंद करते हैं तो थैंक स्क्रिप्शन का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके लाव वीडियो को लाइक करें चल्को सब्सक्राइब करें नमसकार